मेरा कहना है कि नरेंगर नमोधी जी कहते कुछ है और करते कुछ है, यह इनकी strategy है, राजनाथ सिंग जी का खारगे जी को फोन आया, राजनाथ सिंग जी ने खारगे जी से कहा देखिए, आप हमारे स्पीकर को सपोर्ट, एपोजेशन, पूरी एपोजेशन ने कहा है, हमने अभी तक राजनाथ सिम जी ने खारगे जी का कॉल रिटर्न नहीं किया तो मोदी जी कह रहे हैं कंस्ट्रक्टिव कोपरेशन हो और फिर हमारे नेता को इंसर्ट करा जा रहा है। आज अगबार में लिखा है कि अप्रधान मंत्री ने कहा है कि उपोजिशन को कंस्ट्रक्टिव के साथ और अभी करना है। ऑप्पजिशन ने क्लिरली कहा है, राजनाथ सिंघ जी का खारगे जी को फोन आया, राजनाथ सिंघ जी ने खारगे जी से देखिए आप हमारे स्पीकर को सपोर्ट करेंगे मगर कन्वेंशन यह है कि डेप्यूटी स्पीकर ऑपोजिशन को मिलना जाए राजनाथ सिंग जी ने कल शाम कहा था महिं कि वो खारगे जी को कॉल रिटर्न करेंगे अभी तक राजनाथ सिंग जी ने का कॉल रिटर्न नहीं किया तो मोदी जी कह रहे हैं कंस्ट्रक्टिव कोपरेशन हो अर्फिर हमारे नेथा को इंसर्ट करा जाए तो नियत साथ नहीं है नरेंद्र मोदी जी कोई constructive cooperation नहीं चाहते हैं क्योंकि convention है कि deputy speaker opposition का होना चाहिए और हमने कहा है पूरे opposition ने कहा है कि अगर convention follow किया जाएगा तो पूरा समर्खन speaker के election में हम देंगे तो यह मैं आपको clarify करना चाहिए तो अभी क्या status है यूपिय के समय में हमने दिया था तो मेरा कहना है कि नरेंज्र मोदी कहते कुछ है और करते कुछ है यही इनकी formula है यही इनकी strategy है और इनको यह बदलना ही पड़ेगा इस इस क्या है कि पूरा देश जानता है कि प्रधान मंत्री के शब्दों का कोई मतलब नहीं है प्रधान मंत्री कहते हैं, कोपरेशन होनी चाहिए, सब को मिलकर काम करना चाहिए, बाहर वो कहते हैं, और अंदर कुछ और करते हैं, और हमारे लीडर को कहा गया कि कॉल रिटर्न होगा, अभी तब कॉल रिटर्न ने होगा है.